Welcome back, आप देख रहे हैं ETMoney, मैं हूं अपना फाइनेंस मिनिस्टर और मैं हूं आपके साथ कविता थपलियाल। और दर्शकों के सवालों के जवाब अब हम देंगे शो के इस हिस्से में, लेकिन उससे पहले एक ज़रूरी नंबर आपको बताना चाहते हैं और ये नंबर है हमारा व्हाट्सएप नंबर। जी हाँ, इस नंबर पर मैसेज डालकर आप सीधा हम तक पहुंच सकते हैं। मैसेज क्या डालना होगा आपको, अपना निवेश पोर्टफोलियो, अगर उस पर कोई सलाह हमसे चाहिए तो वो आपको इस नंबर पर भेजना है सवाल के रूप में। Nine six one nine eight seven three five six seven ये वो नंबर है जहां पर आप हम तक अपने सवाल पहुंचा सकते हैं। लिखित रूप में अपने सवाल पहुंचाइए, चाहे तो अपने सवाल को वीडियो के रूप में शूट करके आप इस नंबर पर भेज सकते हैं। और हम शो पर हमारे एक्सपर्ट्स जो आते हैं, जो फाइनेंशियल प्लानर्स आते हैं, उनके ज़रिए जो है आपकी लाइफ फाइनेंशियल प्लानिंग करवाएंगे। तो झटपट इस नंबर पर अपने सवाल भेज दीजिए। चलिए अब दर्शकों के सवालों के जवाब लेंगे। हमारे साथ Amit Kukreja एडवाइजरी के फाउंडर Amit Kukreja जुड़ गए हैं। अमित, गुड इवनिंग, स्वागत है आपका इस खास पेशकश में। और अमित, आपके लिए हमारे पहले दर्शक का सवाल भी हमारे पास है, संजय कुमार, और इनके पास आ, आ, नीपा पुपा का हेल्थ ये Health Insurance है एक करोड़ का। पूछ रहे हैं कि अपने बेटे को भी क्या इस एग्जिस्टिंग प्लान में वो जोड़ सकते हैं? एक साल से बड़ा है उनका बेटा, या अपने बेटे को कवर करने के लिए कोई दूसरी इन्हें हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी लेनी चाहिए?
संजय को बहुत सिंपल सा सोल्यूशन दूंगा, उनको अपने बेटे को एड ऑन कर देना चाहिए एग्जिस्टिंग फैमिली फ्लोटर प्लान में।
हम्म ओके।
वन करोड़ बहुत अच्छा सम एश्योर्ड है और इंश्योरेंस कंपनी चाइल्ड को आराम से ऐड कर सकते हैं।
हम्म हम्म
I am presuming कि चाइल्ड में कोई मेडिकल कंडीशंस नहीं है and God willing child is absolutely normal, fine.
हम्म हम्म हम्म
अगर मेडिकल कंडीशन वाला कोई एडिशनल फैमिली मेंबर है तो वो हमको इवेल्युएट करना है कि उसका स्टैंड अलोन पॉलिसी लेना चाहिए या फैमिली में ऐड होना चाहिए। और अगर absolutely hale and hearty healthy child है तो उनको डेफिनेटली अपने एग्जिस्टिंग प्लान में उसको एड ऑन करके जो भी इंश्योरेंस प्रीमियम का एडजस्टमेंट है वो पे करके उसको फॉर्मली फॉर्मलाइज कर देना चाहिए।
ऑलराइट, चलिए, तो ये सलाह हुई संजय कुमार के लिए। और इस बीच हमारे साथ जी एस टी इन्वेस्टमेंट के सी एफ पी Aditya Shah भी जुड़ गए हैं। आदित्य, गुड इवनिंग, आपका भी स्वागत है। और आदित्य, हमारे पास आपके जो दर्शक हैं जो सवाल पूछना चाहते हैं वो भी जुड़ गए हैं। जी एस कुशवाहा साहब का सवाल लेते हैं। नमस्कार सर।
नमस्कार मैडम। नमस्कार जी।
सर बताइए, क्या सवाल है आपका?
मैडम मेरा क्वेश्चन था कि मेरे पास लगभग बीस से पच्चीस लाख रुपए इकट्ठा मुझे एक लिक्विड फंड में इन्वेस्ट करना है, जिसकी मुझे जो जरूरत होगी लगभग अगले एक साल के भीतर होगी।
हम्म ओके,
मुझे कुछ कंस्ट्रक्शन काम कराना है मकान का, तो उसमें धीरे धीरे पैसे की जरूरत पड़ेगी मुझे, एक साथ तो जरूरत नहीं पड़ेगी, कभी दो लाख तो मैं उससे विड्रॉल करता रहूंगा।
अच्छा, हम्म हम्म हम्म
मैं चाहता हूँ कि ये जो पैसा है पूरा का पूरा पैसा एक सिस्टमेटिक मैं विड्रॉल करता रहूं, लेकिन लिक्विड फंड में रहूं, जो मुझे एक साल के भीतर जरूरत होगी। तो मुझे तीन चार ऐसे लिक्विड फंड सुझाएं जिसमें पैसा पूरी तरह सुरक्षित रहे हमारा।
बिल्कुल, चलिए आपका सवाल समझ गए हैं। तो आ, बहुत अच्छा लगा ये जानकर कि आप लिक्विड फंड में पैसे डालना चाहते हैं और समझते हैं उसकी अहमियत क्या है। मौजूदा हालात में आदित्य, लिक्विड फंड का चुनाव करना चाहिए या किसी और शॉर्ट टर्म डेट फंड का?
मौजूदा हालात जहाँ पे ब्याज दरें बढ़ रही है और आर बी आई ने आज फिर से मीटिंग का ऐलान किया है जहाँ पे हो सकता है ब्याज दरें फिर से बढ़े। शॉर्ट टर्म या अल्ट्रा शॉर्ट टर्म एंड पे रहना बहुत जरूरी है। लिक्विड फंड्स एक बहुत अच्छी चॉइस है, तो मेरे हिसाब से लिक्विड फंड में बने रहिए। कौन से लिक्विड फंड में? आई सी आई सी आई के लिक्विड फंड में जा सकते हैं, एच डी एफ सी के लिक्विड फंड में जा सकते हैं। यहाँ पे आप लमसम में इन्वेस्टमेंट करेंगे तो बेटर रहेगा। डेट फंड में एस I P के थ्रू इन्वेस्टमेंट करने की जरूरत नहीं है। एक बार आपका इन्वेस्टमेंट हो जाता है यहाँ पे तो आप सिस्टमेटिकली विड्रॉ कर सकते हैं पैसे जब भी आप चाहे। रिडेम्पशन का ऑप्शन अवेलेबल है और अगले दिन पैसे आपके बैंक अकाउंट में आ जाएंगे। तो या तो H D F C liquid fund, I C I C I liquid fund या फिर आप पराग पारेख का भी लिक्विड फंड यूज कर सकते हैं। इन तीन लिक्विड फंड्स के अलावा और किसी लिक्विड फंड में जाने की जरूरत नहीं।
आदित्य, एक और चीज उन्होंने पूछी कि तीन से चार लिक्विड फंड, क्योंकि बीस लाख के अमाउंट की ये बात कर रहे हैं, कितने लिक्विड फंड की जरूरत पड़, पड़ती है आदित्य? तीन चार लगेंगे या किसी एक में ही पूरे पैसे पार्क इन कर सकते हैं?
मैम, अगर आप इन लिक्विड फंड का कॉन्स्ट्रक्ट देखेंगे, अंडरलाइंग सिक्योरिटीज देखेंगे, तो मोस्टली सारे लिक्विड फंड्स की सिक्योरिटीज बिल्कुल सेम ही है और लिक्विड फंड्स नब्बे दिन की सिक्योरिटीज में इन्वेस्ट करती है जहाँ पे रिस्क बहुत ही ज्यादा कम होता है।
हम्म
तो मेरे हिसाब से इतने सारे लिक्विड फंड्स की जरूरत नहीं है। एक या दो लिक्विड फंड में इन्वेस्ट करेंगे तो भी आ, सही रहेगा। एच डी एफ सी या आई सी आई सी आई के लिक्विड फंड में सारी बहुत अच्छी सिक्योरिटीज है, तो मेरे हिसाब से इन फंड में इन्वेस्टेड रहेंगे तो आ, दिक्कत नहीं आएगी और ज्यादा लिक्विड फंड में इन्वेस्ट करने की ज्यादा जरूरत भी नहीं है।
ऑलराइट, चलिए खुशवाहा जी, और कोई सवाल पूछना है आदित्य से?
हाँ जी हाँ मैडम, एक क्वेश्चन और है मेरा इसी के साथ से इसी से जुड़ा हुआ,
पूछिए।
वो मैडम ये है कि इससे जो हम विड्रॉल करेंगे वो टैक्सेशन पर्पज से क्या सही रहेगा या एफ डी में जाना मुझे बेहतर रहेगा? दोनों में थोड़ा सा डिफरेंस कंपेयर करके देखें।
Aditya,
मैम, इन्वेस्टर की जो टाइम होराइजन है वो तीन साल से कम है, तो दोनों ही केस में आपकी इनकम में जुड़ जाएगा, तो टैक्सेशन पे बिल्कुल भी कुछ भी फर्क नहीं पड़ेगा। बट हो सकता है अगर आप किसी बैंक में एफ डी बनाए तो हो सकता है रिटर्न थोड़ा सा हायर मिल जाए आपको, क्योंकि बैंक की एफ डी के रेट जो है अगले तीन से चार महीने में ऊपर जाने वाले हैं। तो एक बार बैंक एफ डी रेट्स पता कीजिए, अगर सात आठ परसेंट पे कोई बैंक एफ डी दे रही है तो वहां पे आप इन्वेस्ट करेंगे तो बेटर रहेगा। आपको लिक्विड फंड में साढ़े पाँच, पाँच साढ़े पाँच छह परसेंट के आसपास रिटर्न, सिर्फ रिटर्न में डिफरेंस रहेगा, टैक्सेशन में कोई डिफरेंस नहीं रहेगा, क्योंकि at the end of the day वो आपकी इनकम में जुड़ जाएगा और आपके टैक्स स्लैब में टैक्स होगा।
चलिए आगे बढ़ते हैं और संजीव अग्रवाल का सवाल मैं लूंगी और अमित ये सवाल आपके लिए है। आ, दो करोड़ चाहिए बीस साल में, कितना निवेश करना चाहिए इन्हें और उसके मुताबिक कितने फंड्स या क्या रणनीति होनी चाहिए, ये इनका सवाल है।
काफी अच्छा होराइजन है। लॉन्ग टर्म में हम डाइवर्सिफाइड म्यूचुअल फंड्स में फ्लेक्सी कैप और लार्ज एंड मिड कैप के कॉम्बिनेशन में फंड्स में पैसा लगा सकते हैं। बीस साल में दो करोड़ जमा करने के लिए आपको उन्नीस हजार दो सौ पचास रुपए की एस I P चाहिए। अगर आप तेरह से चौदह परसेंट का रिटर्न भी मान के चल रहे हैं, which is achievable, तो मैं आपको चार पांच स्कीम्स बोलूंगा, उसमें ये इक्वली अमाउंट्स को डिस्ट्रीब्यूट करके इन्वेस्ट कर सकते हैं। इंडेक्स में पैसा लगाएं, H D F C Sensex index plan, I C I C I Nifty fifty index plan में, और फ्लेक्सी कैप में पैसा लगाएं, मेरा एसेट फोकस्ड इक्विटी या P G M India flexi cap, दूसरा पराग पारिख फ्लेक्सी कैप। ये चार पांच फंड में पांच पांच हजार रुपए की एस I P अगर ये कर लें तो अपने उन्नीस हजार दो सौ पचास रुपए से ये बीस साल में दो करोड़ एक्यूमुलेट कर सकते हैं। जो मैंने रेट ऑफ रिटर्न प्लान किया वो तेरह परसेंट है, चौदह भी हो सकता है, पंद्रह भी हो सकता है। डायरेक्ट प्लान में यूज करें, पोर्टफोलियो की परफॉर्मेंस को हर साल रिव्यू करें और इसमें ज्यादा फेरबदल ना करें। मतलब बदलना है, रीजिक करना है, मिशन नहीं होना चाहिए। मिशन ये होना चाहिए कि जो अच्छा परफॉर्मर है उसको रिटेन करना है। अगर वो एवरेज भी हो जाता है तो भी उसको ऑब्जर्व करना है, उसको चर्न नहीं करना जब तक कि वो पुअर परफॉर्मर नहीं बन जाता, क्योंकि काफी इन्वेस्टर अननेसेसरली चर्न करते हैं। हमको चर्न मिनिमाइज करना है, कॉस्ट मिनिमाइज करनी है, डायरेक्ट प्लान में रहना है और अच्छी परफॉर्मिंग स्कीम्स को ऐड करना है। पांच से छह स्कीम्स should be sufficient.
आगे बढ़ते हैं, राजकुमार साहब हमारे साथ फोन लाइन पर है। क्या बात है, आज सारे कॉलर्स आदित्य के लिए ही हैं, अमित के लिए एक भी सवाल नहीं आया है। उम्मीद करते हैं कि आने वाले अगले दर्शक जो हैं वो अमित के लिए सवाल फोन पर पूछे, कॉल पर पूछे। बहरहाल राजकुमार जी बताइए।
Hello sir, बेसिक नमस्कार मैम, मैं बेसिकली सर से ये जानना चाह रहा था कि जो पावर ऑफ कंपाउंडिंग है बेसिकली थोड़ा सा इसको इलेबोरेट करें, क्योंकि मुझे थोड़ा सा कंफ्यूजन है।
sir नमस्कार। जी
जैसे कि बोलते हैं कि आप लॉन्ग एस I P या लमसम जो भी है, आप अगर म्यूचुअल फंड में अर्निंग चाहते हैं तो आप लॉन्ग टाइम तक उसको होल्ड करें, लेकिन आ, आ, मुझे ऐसा लगता है बीच बीच में जब मार्केट डाउन होता है तो उस वक्त आ, आ, वो आपकी वैल्यू भी कम है, फंड वैल्यू।
जी हम्म हम्म बिल्कुल।
तो मुझे बेसिकली आप दो साल तीन साल के लिए जब भी मार्केट ठीक होता है उस वक्त मेरे मेरे को लगता है कि पैसे निकाल लेने चाहिए। उसके बाद जब फिर से मार्केट डाउन होता है तो आप फिर से इन्वेस्ट री इन्वेस्ट करके उसको आप अगेन वेट करें दो तीन साल के लिए
हम्म हम्म हम्म
ना। लेकिन अगर एक ही मतलब एक ही इंस्टॉल में आप अगर लॉन्ग ड्यूरेशन के लिए इसको होल्ड करते हैं उसमें, और जो मैं बोल रहा हूँ कि बीच बीच में आप दो तीन साल के लिए इन्वेस्ट करिए, उसके बाद दोबारा से निकाल लिए फिर इन्वेस्ट करिए, इसमें क्या डिफरेंस पड़ेगा?
हम्म बिल्कुल, इसमें ये डिफरेंस पड़ेगा कि आप अपनी कंपाउंडिंग में इंटरफेयर कर रहे हैं, आप पैसों को कमाने की इजाज़त नहीं दे रहे हैं जिनमें जो क्षमता है आपको कमा कर देने की। बहरहाल सबसे पहले तो काबिल तारीफ, आपकी कंपाउंडिंग के पूरे कॉन्सेप्ट को समझना चाहते हैं, क्योंकि ये एक ऐसा जादुई कॉन्सेप्ट है जो मेहनत की कमाई आपकी उसको काम पर लगाता है और आपको कमा कर देता है। आसान भाषा में इसको बिल्कुल समझाते हैं और आपके ज़रिए वो तमाम दर्शक जो कि अब तक लंबी अवधि का मकसद नहीं समझ पाते, मतलब नहीं समझ पाते, क्योंकि हर किसी को बाजार में से छह महीने में, एक साल में पैसे कमाकर चाहिए होते हैं। इतनी छोटी अवधि में भी लोग कमा लेते हैं, लेकिन निवेश जिसको हम कहते हैं, कंपाउंडिंग का फायदा हम जब कहते हैं, ये इन्वेस्टमेंट में आपको मिलता है। आदित्य बताएं।
मैम, कंपाउंडिंग का मतलब ये होता है कि अगर आज आज आपने सौ रुपये इन्वेस्ट किए और उसके ऊपर अगर आपने दस रुपये इंटरेस्ट कमाया तो अगले साल एक सौ दस रुपये पे आपको इंटरेस्ट मिलेगा, ना कि सौ रुपये।
हम्म
इसको कहते हैं कंपाउंडिंग। जो आपका पैसा होता है वो पैसे कमाते रहता है और आप देखेंगे अगर आप लंबी अवधि तक इस पैसे को छोड़ दे तो वो सौ रुपये और एक सौ रुपये को जन्म देगा और वो दो सौ रुपये फिर दो सौ रुपये को जन्म देगा और ऐसे कर करके पैसे बढ़ते जाते हैं। सबसे पहली बात तो ये, पैसा पैसे को कमाता है, इसको कहते हैं कंपाउंडिंग। दूसरी बात, इन्वेस्टर ने पूछा क्या मैं मार्केट को टाइम कर सकता हूँ। देखिए, सिंपल सी बात है, जब आप पीछे देखेंगे तो आपको बहुत आसान लगेगा कि जब मार्केट ऊपर है तो मैं बेच दूं और जब मार्केट नीचे आएगी तो मैं खरीद दूं। बट जब आप आगे की तरफ देखेंगे कि आज मैं क्या करूं तो आपको पता नहीं है कि मार्केट ऊपर जाने वाली है या नीचे जाने वाली है। तो हम मार्केट को करेक्टली टाइम नहीं कर सकते। दुनिया के सबसे बड़े फंड मैनेजर भी मार्केट को करेक्टली टाइम नहीं कर पाते। तो इससे अच्छा क्या करना है, सरदर्द बिल्कुल मत लीजिए, मार्केट में पैसे को छोड़ दीजिए। दो हज़ार इक्कीस में बहुत बड़ा बुल रन था और किसी को पता नहीं था कि दो हज़ार बाईस बहुत वॉलेटाइल रहेगा और यू एस की मार्केट जो है तीन साल के लो पे आ जाएगी।
आगे देख के बहुत मुश्किल होता है बताना कि मार्केट क्या करने वाला है। इसीलिए अगर हम रिटेल इन्वेस्टर हैं तो इन सब हेडेक में बिल्कुल मत पड़िए। मार्केट में पैसा इन्वेस्ट एस I P के थ्रू डिसिप्लिन और कंसिस्टेंट वे में हर महीने कीजिए और उस पैसे को मिनिमम दस साल तक छोड़ दीजिए। तो आपको ये होगा कि अगर आप दस हजार की एस I P कर रहे हैं पंद्रह साल तक, तो आपने सिर्फ बहुत कम पूंजी इन्वेस्ट की है और आपकी जो कंपाउंडिंग की इंटरेस्ट है वो आपकी पूंजी से दुगना और तिगुना हो। तो कंपाउंड इंटरेस्ट होता है पैसों का पैसों पे पैसे अर्न करना। मार्केट को टाइम बिल्कुल मत दीजिए, मार्केट में टाइम स्पेंड कीजिए, पैसे को छोड़ दीजिए और आप देखेंगे लंबी अवधि में आपके पैसे जनरेट होंगे। अगर आपका छोटा नजरिया है तभी आपको टाइम करने की जरूरत पड़ती है, लंबे नजरिए में कभी भी मार्केट को टाइम बिल्कुल नहीं।
चलिए राजकुमार जी, उम्मीद करते हैं कि आपको अब सलाह समझ में आ गई हो, आपके जरिए बाकी दर्शकों को भी फायदा हो गया, यहाँ पर कंपाउंडिंग का मतलब उन्हें समझ में आ गया। हम शो को आगे बढ़ाएंगे, रुक करते हैं निवेश के गुरु मंत्र की ओर। अमित, क्या है आपका आज का निवेश का गुरु मंत्र?
मेरा आज का निवेश का गुरु मंत्र है कि फाइनेंशियल प्लानिंग या गोल प्लानिंग आप जो भी एक्सरसाइज करते हैं वो एक वन टाइम एक्सरसाइज नहीं होती, वो आपको हर साल रिव्यू करनी होती है। काफ़ी लोग समझते हैं कि एक बार फाइनेंशियल प्लानिंग कर लो और उसके बाद हम खुद ही इन्वेस्टमेंट्स मैनेज कर सकते हैं। मैं उन सब लोगों को सजेशन और रिकमेंडेशन दूंगा कि अपनी प्लानिंग हर साल रिव्यू कीजिए, हर साल गोल की प्रोग्रेस को ट्रैक कीजिए, देखिए आप अपने गोल से कितना दूर हैं और उस गोल को अचीव करने के लिए क्या आपको मंथली इन्वेस्टमेंट्स चेंज करनी है, क्या आपके इन्वेस्टमेंट प्रोडक्ट्स जो हैं वो चेंज होने हैं, क्या उनकी परफॉर्मेंस सेटिस्फैक्टरी है, क्या आप जो रिक्वायर्ड इन्वेस्टमेंट है वो कर सकते हैं, क्या आपकी सैलरी में रेज हुआ है तो क्या गोल्स का अमाउंट चेंज हुआ है या एडिशनल गोल्स आ गए। ये एक कंटिन्यूअस एक्सरसाइज है जो हर साल आपको रिपीट करनी चाहिए, ठीक उसी तरह जिस तरह आप अपने हर साल रूटीन हेल्थ चेकअप्स कराते हैं अपनी हेल्थ की वेलनेस को असेस करने के लिए, फाइनेंशियल वेलनेस को भी असेस करने के लिए you need a regular annual, at least annual exercise.
Aditya?
Ma'am, अभी हमने आपने शो पे बात की नेशनल पेंशन स्कीम की, तो वही एक प्रोडक्ट लेके आया हूँ।
हम्म हम्म
हम प्राइवेट प्राइवेट कंपनियों में जो काम करते हैं हमें कोई भी पेंशन नहीं मिलती है, कोई कंपनी हमें पेंशन नहीं देती है। तो हम जब काम करते हैं तो हम अपनी पेंशन की तरफ इन्वेस्ट करते रहे, उसका टैक्स बेनिफिट भी होता है। हर साल आप अगर पचास हजार तक इन्वेस्ट कर से करते हैं अपने नेशनल पेंशन स्कीम की तरफ तो आपको टैक्स बेनिफिट मिलता है और ये पैसे गवर्नमेंट बॉन्ड, इक्विटी और कॉर्पोरेट बॉन्ड में जाके इन्वेस्ट हो जाते हैं आपके मैंडेट से।
और साठ साल की उम्र के बाद जितना आपका कॉर्पस डेवलप होता है वो आप पेंशन पेंशन के नज़रिए से निकाल सकते हैं। तो ये बहुत ज़रूरी प्रोडक्ट है सब यंग लोगों के लिए जिनके लिए कोई भी पेंशन नहीं रहेगी और रिटायरमेंट प्लानिंग में अब ये बहुत महत्वपूर्ण पार्ट गेन करते जा रहा है। तो एक बहुत अच्छा प्रोडक्ट है जिसे कहते हैं national pension scheme. अपने काम करने के दिनों में आप इस स्कीम की तरफ इन्वेस्ट करते रहिए और साठ साल की उम्र में जब आप पैसे निकालेंगे तो पेंशन की तरह एक एनुइटी मिलेगी जो बहुत फायदेमंद होगी रिटायरमेंट के लिए।
हम्म चलिए आगे बढ़ेंगे और सुशांत डे हमारे साथ फोन लाइन पर हैं। सुशांत
जी नमस्ते मैडम।
नमस्कार सर, बताइए।
मैडम मेरा आ, सबसे पहले मैं अपना जो पोर्टफोलियो भेजा है वो आपके सामने होगा ना मैडम?
बिल्कुल, वो पोर्टफोलियो हमारे पास है, उसमें कोई बदलाव तो नहीं किया है आपने?
हाँ मैं मैं हाँ मैं हाँ जी
कोई बदलाव तो नहीं है ना? पांच फंड्स हैं।
नहीं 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 कोई, हाँ पांच फंड है।
हाँ जी,
मैं सिंपली क्वेश्चन है, आ, मेरा टारगेट है अगले पंद्रह साल टू थाउजेंड थर्टी सेवन के आसपास मैं चाह रहा हूँ उसको हो। दो साल हो चुका है और पंद्रह साल और है।
ओके ओके,
टू एंड हाफ करोड़ से थ्री करोड़ का टारगेट है, फिक्स कर रखा है। और ये पांच फंड से पहले मैंने और भी, पहली क्वेश्चन तो मैडम ये है कि क्या ये पोर्टफोलियो सही है और नहीं तो फिर क्या कुछ सुधार की गुंजाइश है।
चलिए।
दूसरा एक प्रश्न है मैडम इसी के आगे कि ऐसा पॉसिबल है क्या मैडम कि अभी ये जो फंड बहुत अच्छे परफॉर्म कर रहे हैं, मान लीजिए पाँच सात साल बाद जाके वो अच्छा परफॉर्म ना करे, उसमें कुछ चेंज करे?
जी। हम्म हम्म तो आपको बताते हैं क्या बदलाव करना चाहिए। अमित, मेरे पास एक ही मिनट का समय है, बताएं क्या सलाह होगी।
सुशांत के लिए मैं ये बोलूंगा, इन्होंने जो क्वेश्चन में लिखा है, इन्होंने मई दो हज़ार बीस में एंट्री की है, जब मार्केट जो निफ्टी था इक्यानवे सौ, बानवे सौ पे था, आज निफ्टी ऑलमोस्ट अठारह हज़ार से सत्रह हज़ार के बीच में, तो उन्होंने अच्छा खासा पैसा अर्न कर लिया है। इनके रिटर्न्स बहुत ही स्ट्रॉन्ग दिख रहे होंगे इनके पोर्टफोलियो में। सुशांत को अपनी एक्सपेक्टेशंस को टोन डाउन करना पड़ेगा क्योंकि वो बहुत ही डिप्रेस मार्केट में एंटर हुए थे।
हम्म हम्म
मार्केट नॉर्मलाइज हो चुका है। इनकी स्कीम सारी अच्छी हैं, सब टॉप परफॉर्मिंग स्कीम्स हैं। स्कीम की परफॉर्मेंस की कोई गारंटी नहीं होती सुशांत, आपको हर साल रिव्यू करना चाहिए और अगर चेंजेस हो तो आप चेंजेस कीजिए, अदरवाइज not required.
जी चलिए, इसी के साथ शो को भी समाप्त करने का समय हो गया है। अमित आपका, आदित्य आपका बहुत बहुत धन्यवाद, समय निकाला, दर्शकों की फाइनेंशियल प्लानिंग की है और मुझे भी इजाजत दे, लेकिन जाते जाते वो नंबर जिसके जरिए आप हम तक पहुंच सकते हैं, व्हाट्सएप नंबर है हमारा, नोट कर लीजिए, अपने सवाल हमें भेजिए, इंतजार रहेगा। नमस्कार।